अजीत सीड्स प्राइवेट लिमिटिड अवरंगाबाद सम्रुद्धी का बिजारोपन पदमाकर मुले उद्योग समूह की कमपनी अजीत सीड्स प्राइवेट लिमिटिड की स्थापना 13 मई 1986 में हुई आरंब में कमपनी द्वारा कपास, बाजरा, गेहु एवं जवार फसल में उन्नत किस्मों के उत्पादन एवं विक्रे का काम शुरू किया अलपावकाश में सबजी, मका, धान जैसी फसल में भी कमपनी ने अनेक उत्तम किस्में किसानों को मुहया कराई संकर प्रजाती निर्माण, जैव तंत्रग्यान, बीज प्रक्रिया एवं विपनन जैसे क्षेत्र में उन्नत तंत्रग्यान के प्रयोग से कमपनी का उद्देश साध्य करने में सफलता मिली इससे किसानों के उपज में भरपूर बढ़ोत्री हुई जैविक तनाव को सहनशील एवं जलवायू परिवर्तन के अनुकूल प्रजाती का विकास संभव हुआ वर्तमान एवं भविश्य में आने वाले मांग के अनुसार प्रजाती तैयार करने के लिए अजीत सीड्स ध्यान दे रही है जलवायू परिवर्तन के अनुसार संकर प्रजाती निर्मान करके किसानों की उपज बढ़ा कर राश्ट्रिय अन एवं कपास सुरक्षा द्वारा किसानों का जीवन स्तर बढ़ाने के लिए कमपनी कटिबद्ध है अच्छा बता रहे हम आपको उन से मिलवाते हैं क्या नाम है साब आपका गाम कौन सा है साब तेसील सपोटरा जिला राज रास्तान मोबाइल नमबर बुलें साब अच्छा कितने दिन का हो गया साब बाजरा सतर सतर दिन का कौन सा बाजरा वह आपने अच्छा आप संतुष्टों और कौन सा बाजरा वह आपने इसके पास में पाइनल नमबर अच्छा अभी आजीत कंपनी का ग्यों और सर्सों आने वाली है क्या वह भी लगा होगे और किसानों को भी इसके लिए प्रुस्थायत करोगे अच्छा संतुष्टों इसके बारे में नजदी की जो दुकानदार है उसको भी आप इसके बारे में और इसकी जो फुटान है बहुत अच्छी आपको में बता दूं फुटान बहुत अच्छी है और देखने में पांच-पांच फुटान यहां पर आपको मिलेंगी एक-एक पहदे के अंदर एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच, छै भी हो सकती हैं। चलो शाप, बहुत ब